Hello friends, welcome to Profound Education. तो फ्रेंड्स, direct method हम शुरू कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले हम जो मेथड करेंगे वो है Cramer's Rule. तो Cramer's Rule से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है find the solution of system of linear equations. आपको linear equations का सॉल्यूशन फाइंड करना है। linear equations क्या आपको गिवन है? 2x plus y plus z equals to 3, x minus y minus z equals to 0, x plus 2y plus z equals to 0। तो फ्रेंड्स, ये तीन linear equations आपको गिवन है जिसमें तीन वेरिएबल्स हैं। तो सॉल्यूशन शुरू करते हैं। देखिए, सॉल्यूशन में आपको जो linear equations गिवन है उनसे एक determinant फॉर्म करनी होगी। तो determinant बनाने के लिए आपको जितने भी वेरिएबल्स गिवन हैं इक्वेशंस में उनके कोएफिशिएंट्स लेने होंगे determinant के अंदर। अब कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं? जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे x है, x के साथ 2 है, तो x का कोएफिशिएंट है 2, y के साथ कुछ नहीं है तो इसका मतलब उसके साथ क्या है 1, 1 उसका कोएफिशिएंट है y का। z का कोएफिशिएंट क्या है? 1 है। x का कोएफिशिएंट 1 है, y का कोएफिशिएंट -1 है, z का कोएफिशिएंट -1 है, x का कोएफिशिएंट 1, y का कोएफिशिएंट 2, z का कोएफिशिएंट 1। तो फ्रेंड्स, जो वेरिएबल्स के साथ नंबर आपको दिख रहा है वो उसका कोएफिशिएंट है। हमने उन नंबर्स को एक determinant के अंदर रखा है जिसका नाम है d। 2 1 1 2 1 1, फिर 1 -1 -1। तो ऐसे ही हमने सेकेंड रो बनाया है, फिर हमने थर्ड रो बनाया है। तो फ्रेंड्स, determinant लेने के बाद इक्वेशंस में से अब आपको determinant की वैल्यू फाइंड करनी है। determinant की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए आपको इसे एक्सपैंड करना होगा। तो एक्सपैंड आप रो वाइज कर सकते हैं, कोई भी रो लेकर, या कॉलम वाइज कर सकते हैं। देखिए, सॉल्यूशन शुरू करने से पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि इस determinant में हम रो के लिए एक्सपैंड करें या कॉलम के लिए एक्सपैंड करें। मैं अभी एक्सपैंड कर रही हूँ रो 1 के लिए। तो रो 1 के क्या एलिमेंट्स है? 2 1 1। तो फ्रेंड्स, हमारे पास जो 2 एलिमेंट है उसका पोजीशन क्या होगा? A11 equals to 2। ये फर्स्ट रो में है और फर्स्ट कॉलम में है। देखिए, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। तो फ्रेंड्स, आप एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ये जो मैंने रफ वर्क में लिखा है इसको आप ध्यान में रखिएगा कि जब भी आपका पोजीशन का सम इवन होगा, जैसे कि 1 + 1 क्या हुआ? 2 हुआ, हमें एक इवन नंबर मिला।
तो इवन वैल्यू के केस में आपको हमेशा पॉजिटिव साइन रखना होगा, ऑड वैल्यू के केस में आपको हमेशा नेगेटिव साइन रखना होगा। 1 के लिए क्या होगा हमारे पास, position A 1 2 is equals to 1, first row second column. तो हमारे पास इसका सम कितना हुआ, 1 + 2 is equals to 3 which is the odd number. तो हमने देखा कि सम इवन होगा या सम ऑड होगा तो प्लस माइनस का केस होगा। तो फ्रेंड्स 2 हमारा इवन they रहा था तो यहाँ पे इसके ऊपर प्लस साइन असाइन कर दीजिए, यहाँ नेगेटिव यहाँ प्लस। अब हम हर केस में ऐसे कैसे देखते हुए चलेंगे, तो देखिए इसका सीधा सा फंडा है कि आप प्लस के साथ हमेशा माइनस साइन असाइन कीजिए और उसके बाद देखते हुए चलिए, अगर ये प्लस है तो यहाँ माइनस होगा, या माइनस हो यहाँ प्लस होगा, यहाँ प्लस है तो माइनस होगा। लेकिन अभी हम रो 1 के लिए एक्सपैंड कर रहे हैं तो इसलिए हमने रो 1 के लिए ही साइन असाइन किए हैं। इसके बाद अब आपने उसको एक्सपैंड करना है। देखिए एक्सपैंड कैसे करेंगे, जो आपका पहला एलिमेंट है रो का उसको लिख लीजिए, उसका साइन पॉजिटिव है तो आगे प्लस ही है। अब आप छोटा determinant आप लीजिए, determinant लेने के बाद आपने उस 2 एलिमेंट के लिए रो और कॉलम हाइड करना है। देखिए ये इसका रो है, सॉरी ये इसका कॉलम है एंड ये इसका रो है। तो एलिमेंट्स हमारे पास क्या है, -1 -1 2 एंड 1। तो हमने देखिए यहाँ पे इसको रखा हुआ है। ऐसे सेकेंड एलिमेंट क्या है, 1, लेकिन उसके ऊपर साइन क्या है, माइनस का साइन है, तो -1। छोटा determinant बनाइए, उसके बाद उस 1 एलिमेंट की रो एंड उसके कॉलम हाइड कीजिए। तो हमारे पास जो वैल्यूज आई वो क्या आई, देखिए 1 1 -1 एंड 1, तो उस छोटे determinant में रख लीजिए। Then हमारा अगला एलिमेंट है प्लस का 1, तो पॉजिटिव 1, उसको छोटे determinant में रखिए, उसके लिए रो एंड कॉलम हाइड कीजिए। तो एलिमेंट्स मेरे पास क्या है, 1 -1 1 एंड 2, हमने इनको रख लिया है। फ्रेंड्स determinant लिखने के बाद अब आपने उसको सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पे 2 है तो हम 2 लिख रहे हैं। ये जो एलिमेंट है, ये जो determinant है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, -1 एंड 1 इनकी मल्टीप्लाई पहले होगी, then 2 की मल्टीप्लाई होगी -1 के साथ, -1 की इंटू होगी 1 से एंड 2 की इंटू होगी -1 से।
तो -1 इंटू 1, इसके बाद साइन जो आएगा फ्रेंड्स वो माइनस का आएगा। क्यों? क्योंकि छोटे determinant के लिए भी साइन प्लस और माइनस का लगता है। तो यहाँ पर क्या है मेरा प्लस का 1, क्योंकि इसके साथ कुछ नहीं है, लेकिन नेगेटिव साइन तो आएगा ही क्योंकि उसका अपना साइन है। Then minus and -1 की इंटू होगी 2 के साथ। नेक्स्ट 1, 1 की इंटू 1 के साथ, 1 की इंटू -1 के साथ, साइन साइन कर दीजिए यहाँ भी, 1 into 1 minus minus 1 into 1 plus 1, 1 की इंटू 2 के साथ एंड 1 की इंटू -1 के साथ, 1 into 2 minus minus 1 into 1। इसके बाद अब आपने कैलकुलेशन करनी है। 2 minus 1 into 1 minus का 1, minus 1 into 2 minus 2 minus 1 minus minus 1 into 1 minus 1 plus 1, 2 into 1 2 minus minus 1। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स इसे आगे सॉल्व करते हैं। 2, यहाँ पे देखिए दो नंबर्स के बीच में दो साइन है, तो हमारे पास वो हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का 2 माइनस 1, then again यहाँ दो साइन है तो हो जाएगा ये प्लस का 1। सेम ऐसे ही यहाँ पे भी हो जाएगा -1 प्लस 2 कितना होगा हमारे पास 1। साइन कैसा आएगा? पॉजिटिव का 1, क्योंकि 2 का साइन क्या है? प्लस है, वो बड़ा है। फ्रेंड्स जो दोनों में से बड़ा होगा उसका साइन हम लेते हैं, तो 2 का साइन हम यहाँ लेंगे। 2 1 प्लस 1 2, 2 प्लस 1 3, तो 2 into 1 2, 2 plus 3, we get 3 is the वैल्यू। तो determinant d की वैल्यू हमारे पास आई 3। तो फ्रेंड्स determinant सॉल्व करने के बाद हमारे पास इसकी वैल्यू आई है 3, लेकिन अभी हमारा Cramer's Rule का क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ है। हमारे पास क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था ये जिसमें हमारे पास 3 इक्वेशन गिवन थी। उसके बाद हमने इसको determinant की फॉर्म में लिखा था। determinant के फॉर्म में लिखने के बाद आपने इसको सॉल्व किया था, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आई? 3। 3 हमारी उसकी वैल्यू आई। फ्रेंड्स इसके बाद आपने x y z की वैल्यू निकालनी है, लेकिन उससे पहले आपको determinant सॉल्व करनी होगी आगे भी। अब फ्रेंड्स आपको एक और determinant बनानी होगी जिसको आप लिखेंगे dx। dx के केस में देखिए हमारे पास इक्वेशन मैंने लेफ्ट साइड में दी हुई है, तो determinant रखते हैं हम लोग। फ्रेंड्स देखिए x मैंने यहाँ पे इसलिए रखा है क्योंकि जो x के कोएफिशिएंट मैंने 2 1 1 लिए थे वो अब मैं 2 1 1 ना लेकर जो राइट साइड में मेरे पास एलिमेंट्स है 3 0 एंड 0 वो मैं यहाँ पर रखूंगी x के लिए। तो 3 0 एंड 0, बाकी y और z के कोएफिशिएंट सेम रहेंगे। क्या थे वो? 1 -1 2 1 -1 एंड 1। फ्रेंड्स अब हम इस determinant को सॉल्व करेंगे। Expanding along row 1, row 1 को साइन असाइन कर देते हैं। Then हमारे पास एलिमेंट आया 3, 3 के केस में रो एंड उसकी कॉलम हाइड कीजिए जिसे हमने पहले वाले क्वेश्चन में किया, सेम एज it is. तो हमारे पास आया -1 2 -1 1, then -1, तो row and column 0 0 -1 1 +1 0 0 -1 and 2। तो फ्रेंड्स मैंने dx को सॉल्व कर दिया है 3 1 1 0 -1 -1 0 2 1। हमने देखा कि जो x के कोएफिशिएंट्स हैं उस जगह पे हम राइट हैंड साइड में जो एलिमेंट्स हमें दिए हुए हैं उनको हम रख लेंगे। तो 3 0 0 हमारे पास गिवन था वो हमने रख लिया है। उसके बाद हमने determinant को सॉल्व किया रो 1 के लिए। तो रो 1 के लिए सॉल्व करने पर देखिए -1 into 1 -2 into -1 -1 0 into 1 -0 into -1 then +1 0 into 2 -1 into 0। पूरा सॉल्व करने के बाद हमारे पास आया 3। तो friends dx determinant dx की वैल्यू कितनी आई? 3 आई। फ्रेंड्स उसके बाद आपको dy determinant बनानी होगी। dy के केस में आपने जो y के कोएफिशिएंट्स हैं उनकी जगह पे राइट हैंड साइड वाले एलिमेंट्स को रखना होगा। तो हमारे पास y के केस में जो थे वो 1, -1 एंड 2 थे, उनकी जगह पे रखेंगे 3, 0 एंड 0, 1, -1, 1, बाकी x और y के लिए सेम होंगे। तो फ्रेंड्स हमने dy को सॉल्व कर लिया है, 2 के लिए किया तो हमारे पास हाइड किया उनको एलिमेंट्स को रो एंड कॉलम में, तो 0 0 -1 1 आया, तो सॉल्व करके मेरे पास 0 वैल्यू आई। Then 3 के लिए किया तो हमारे पास सॉल्व करके 2 आया। अगेन मैंने फिर 1 के लिए किया तो 0 आया। तो फ्रेंड्स इसको सॉल्व करके मेरे पास पूरा -6 आया है। तो हमारे पास dy की वैल्यू कितनी हुई? -6। तो फ्रेंड्स हमने dz को सॉल्व कर लिया है। dz को सॉल्व करने के लिए मैंने एक्सपैंड किया है रो 1 को, 2 1 3 के लिए मैंने एक्सपैंड किया तो मेरे पास एक्सपैंड करने के बाद वैल्यू जो आई वो 9 आई। तो फ्रेंड्स मेरे पास dz की क्या वैल्यू आई? 9। अब इसके बाद ये डिटर्मिनेंट्स निकालने के बाद Cramer's Rule के अंदर आपको determinant निकालने के बाद वेरिएबल्स की वैल्यू फाइंड करनी होती है। तो फ्रेंड्स हमारे पास d, dx, dy and dz ये चार डिटर्मिनेंट्स की वैल्यू आई है और आपको हमेशा ये चार डिटर्मिनेंट्स की वैल्यू निकालनी होगी अगर आपको तीन इक्वेशन गिवन है तो, क्योंकि तीन इक्वेशन से हमारे पास 3 बाय 3 का ही determinant बनेगा। तो इसके बाद अब आपने हमारे पास क्वेश्चन जो था कि उन इक्वेशन का आपको सॉल्यूशन फाइंड करना था। सॉल्यूशन फाइंड करने से मतलब होता है कि वेरिएबल्स की वैल्यू निकालना। तो वेरिएबल हमारे पास क्या थे? X, Y and Z। अब फ्रेंड्स देखिए x की वैल्यू आपको कैसे निकालनी है। X equals to dx, जो dx नाम की determinant थी उसकी वैल्यू आप रखेंगे, उसको डिवाइड करेंगे d से, जो हमारी सबसे पहली determinant की वैल्यू आई थी। देखिए यहाँ पे मैंने चारों ही वैल्यूज रखी हुई हैं, तो हम वैल्यू रख के सीधा वेरिएबल्स की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। 3 by 3 we get 1। Then dy by d, dy का वैल्यू कितना है? -6 बाय d, तो हमारे पास आया माइनस का 2। Again for dz 9/3 is equals to 3। तो फ्रेंड्स मेरे पास जो वैल्यूज आई हैं देयरफॉर वो वैल्यूज मेरी आई x is equals to 1, y is equals to -2 and z is equals to 3।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, हमारी आगे आने वाली वीडियोस में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो हमें कमेंट करें। Thank you.